marwadimedia आप देख रहे हैं। आज है 18 मार्च 2023 शनिवार का दिन और हिंदू तिथि के अनुसार चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। अब एक नजर डालेंगे आज की बड़ी खबरों पर। शुरुआत करेंगे सबसे बड़ी खबर के साथ, क्योंकि सीएम गहलोत ने बड़ा ऐलान किया है। चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री गहलोत ने बड़ा दांव खेला है। राजस्थान में 19 नए जिलों की घोषणा सीएम गहलोत ने की है। अब राजस्थान में कुल 50 नए जिले और 10 संभाग हो गए हैं। दरअसल वैसे तो सीएम गहलोत ने 19 नए जिलों की घोषणा की है, लेकिन कुल जिलों की संख्या 50 ही रहेगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि जयपुर से जयपुर उत्तर और जयपुर दक्षिण, वहीं जोधपुर को तोड़कर जोधपुर पूर्व वह जोधपुर पश्चिमी बनाया गया है। ऐसे में पहले 31 जिलों को माना जाए और फॉर्मेशन के बाद 19 नए जिले माने जाए तो कुल जिलों की संख्या 50 होगी। वहीं आपको बता दूं, सीएम गहलोत ने घोषणा में 3 नए संभाग मुख्यालय भी बनाए हैं। सीकर, पाली और बांसवाड़ा, यह 3 नए संभाग मुख्यालय होंगे। नए जिलों की बात करें तो जयपुर जिले को तोड़कर जयपुर उत्तर, जयपुर दक्षिणी, दुद्दू और कोटपुतली जिला बनाया गया है। मुख्यमंत्री के गृह जिले जोधपुर को भी जोधपुर पूर्व, जोधपुर पश्चिम और फलोदी में बांटा गया है। इसके साथ ही श्री गंगानगर से अनूपगढ़ को जिला बनाने की घोषणा हुई है। बाड़मेर से बालोतरा को, अजमेर से ब्यावर और केकड़ी को, भरतपुर से डीग को, नागौर से डीडवाना और कुचामन को जिला बनाने की घोषणा हुई है। सवाई माधोपुर से गंगापुर सिटी, अलवर से खेरतल, सीकर से नीम का थाना, उदयपुर से सालुम्बर, जालोर से सांचौर और भीलवाड़ा से कटकर शाहपुरा को नया जिला बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं क्योंकि मुख्यमंत्री AshokGehlot ने कई और बड़े फैसले लिए हैं। कर्मचारियों को रिटायरमेंट के दिन से ही पेंशन के सारे लाभ मिलेंगे। उन्होंने कहा है कि कर्मचारियों को रिटायरमेंट के दिन ही सभी पेंशन लाभ दिए जाएंगे। इसके लिए उन्हें दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। साथ ही में सीएम गहलोत ने 75 साल से ज्यादा उम्र के पेंशनर्स को 10% पेंशन बढ़ाने की बड़ी घोषणा की है। इसके साथ ही सीएम गहलोत ने कहा है कि प्रदेश में मदरसा पैरा टीचर्स के 6000 से ज्यादा पदों पर भर्ती होगी। मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा है कि अब मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों को भी 2 यूनिफॉर्म दी जाएगी। इस पर 75 करोड़ खर्च होंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री गहलोत ने छोटे शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के लिए सार्वजनिक सुविधा केंद्र बनाने की घोषणा की है। इस पर 100 करोड़ रुपए खर्च होंगे। वहीं मुख्यमंत्री गहलोत ने उज्जैन के महाकाल की तर्ज पर जयपुर के गोविंद देवजी मंदिर का कॉरिडोर बनाने का भी ऐलान किया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री गहलोत ने एक और बड़ी घोषणा की है। विधायकों को विकास के लिए सालाना मिलने वाले फंड को बढ़ाया गया है और इसके नियमों में बदलाव कर इसमें करवाए जाने वाले कामों की संख्या भी बढ़ाने की घोषणा की गई है। बड़ी बात यह है, अब तारबंदी भी इससे की जा सकेगी, यानी कि अब विधायक तारबंदी जैसे काम करवा सकेंगे। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान में एक्टिव हुआ नया वेदर सिस्टम किसानों पर जमकर कहर बरपा रहा है। शुक्रवार को नागौर व पाली में तेज बारिश के साथ गिरी बिजली ने 3 लोगों की जान ले ली। वहीं तेज बारिश और आंधी के कारण जयपुर, जोधपुर, बीकानेर संभाग के जिलों में किसानों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। प्रदेश के किसानों की फसलें चौपट हो गई है। कटाई के लिए तैयार गेहूं, चना, सरसों, जीरा, इसबगोल की फसलों को भी बारिश और ओलों से बड़ा नुकसान पहुंचा है। और चिंता की खबर यह है, मौसम केंद्र जयपुर ने 20 मार्च तक मौसम ऐसे ही खराब रहने का अनुमान जताया है। अगली बड़ी खबर, सीकर में गैंगस्टर राजू ठेहट की हत्या में 007 गैंग का भी कनेक्शन सामने आया है। गैंग ने ही ठेहट की हत्या के लिए शूटर्स को हथियार सप्लाई किए थे। जोधपुर ग्रामीण पुलिस ने शुक्रवार रात 2 किलोमीटर पीछा कर गैंग के सरगना राजू मांझू को उसके एक साथी के साथ गिरफ्तार किया है। मांझू हथियार, एमडी ड्रग और डोडा पोस्त की तस्करी में फरार चल रहा था और उसके साथी राजेश सिहाग को भी लोहावट के जम्बेश्वर नगर से पकड़ा गया है। यह दोनों लंबे समय से फरार थे। दोनों जिले के वांटेड अपराधियों में शामिल है और इन पर 5000 रुपए का इनाम भी घोषित कर रखा था। आगे बढ़ते हैं क्योंकि अगली बड़ी खबर आपके लिए बेहद ही काम की खबर है। देखिए, आजकल सोने से पहले 80% लोग अपने मोबाइल को देखते हैं। यदि कोई व्यक्ति फोन देखने लग जाए तो कब 2-3 घंटे निकल जाए पता ही नहीं चलता। और बड़ी बात यह है, इसका सीधा असर हमारी नींद के हार्मोन पर पड़ता है। जानकारों का कहना है कि आजकल कई लोग फोन देखने के चक्कर में अपनी नींद पूरा नहीं कर पाते। विशेषज्ञों का कहना है कि 7 घंटे की कम की नींद आपके शारीरिक के साथ मानसिक सेहत के लिए भी खतरा है। इसी कारण आजकल कम उम्र के लोग शुगर, डायबिटीज और मोटापा के साथ हार्ट अटैक जैसी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। बड़ी बात यह है, फोन देखने के चक्कर में हमें नींद को खराब नहीं करना है। नींद के विशेषज्ञों के अनुसार कम सोने के कारण ही कम उम्र में यह गंभीर बीमारियां होने लगी है। स्वस्थ रहना है तो पुराने लोगों की लाइफ स्टाइल अपनाना होगा, जैसे रात में जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना और सुबह उठकर योग वगैरह भी करना। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। विधानसभा में बजट बहस पर जवाब देते हुए सीएम गहलोत ने कहा है कि ओपीएस पर चुनाव से पहले PM Modi को फैसला करना होगा। सीएम गहलोत ने कहा है कि आप संभल जाइए, हरियाणा, कर्नाटक, महाराष्ट्र में कई राज्यों में अब ओपीएस की मांग उठ रही है। मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा है कि हम कर्मचारियों को बाजार के भरोसे कैसे छोड़ सकते हैं। केग और जुडिशरी ने एनपीएस लागू करने से मना कर दिया है। ओपीएस को लेकर हमारे खिलाफ आर्टिकल लिखे जा रहे हैं। साथ ही में बड़ी खबर आपको यह भी दे दूं, मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा है कि 30 मार्च से 25 लाख रुपए वाली नई चिरंजीवी योजना लागू होगी। यानी कि इस योजना के तहत 30 मार्च से अब 25 लाख रुपए तक का फ्री इलाज हो सकेगा। और सबसे बड़ी खबर तो यह आ रही है, मुफ्त स्मार्टफोन योजना को लेकर एक बार फिर नई अपडेट आई है। अब 35 लाख को नहीं बल्कि 40 लाख महिलाओं को मुख्यमंत्री AshokGehlot रक्षाबंधन पर मुफ्त स्मार्टफोन देंगे।
दरअसल चिरंजीवी योजना में शामिल परिवारों की महिलाओं को गहलोत सरकार ने रक्षाबंधन से स्मार्टफोन देने की घोषणा की है। करीब 40 लाख महिलाओं को इसका फायदा मिलेगा। यही थी आज की बड़ी खबरें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आप अपडेट रहे बड़ी खबरों से। धन्यवाद।